जय हिंद साथियों, Bihar Police Constable की नई भर्ती जो कि 21,391 पदों पर आई है, उसके लिए आज की इस वीडियो में GK जीएस के मिक्स प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट नंबर तीन को कवर करेंगे। और ये बिहार पुलिस 2023 के लिए नीचे क्लास टाइमिंग लिखा हुआ है, तो जितने भी नए अभ्यर्थी चैनल पर पहली बार आए हैं आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए और सभी क्लास के पीडीएफ और जितने भी इम्पोर्टेंट नोट्स होते हैं सभी टेलीग्राम पर दिए जाते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए फटाफट से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य होते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आप सभी आंसर बताइए। और देखिए प्रत्येक स्टूडेंट को नीचे लाइव चैट में अपना अपना आंसर बताना है ताकि आप सभी का प्रॉपर तरीके से रिवीजन भी हो सके। तो देखिए यहाँ पे आंसर क्या होगा, संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य देश बताना है, तो ये है पाँच। तो जो भी बच्चे ऑप्शन सी बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है। अब देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ की बात करें तो इसकी स्थापना कब होती है पूछा जाता है, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को। ध्यान रखेंगे। आप लोग कमेंट करके बताइए इसका हेड क्वार्टर कहाँ पर है। दूसरा प्रश्न है, निम्न में किस जगह छोटी जी का मान सर्वाधिक होता है? चलिए आप सभी दूसरे प्रश्न के लिए आंसर बताइए। देखिए छोटी जी के बारे में हमने आपको बहुत बार बताया है कि छोटी जी का मान कहाँ पर मैक्सिमम होता है, कहाँ पर न्यूनतम होता है। तो फिलहाल यहाँ पर आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर बताना है, छोटी जी का मान सर्वाधिक कहाँ पर होगा। तो दूसरे प्रश्न का सही जवाब है डी ऑप्शन, अंटार्कटिका में किसी भी स्थान पर छोटी जी का मान जो है ये सर्वाधिक होता है। ध्यान रखेंगे। अब यहाँ से प्रश्न बनता है कि पृथ्वी की सतह से ऊपर या फिर नीचे जाने पर छोटी जी के मान पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो लिख लीजिए छोटी जी का मान घटता है। छोटी जी का मान मैक्सिमम कहाँ पर होता है, तो ध्रुव पर यानी कि पोल पर छोटी जी का मान क्या होता है, मैक्सिमम होता है। और छोटी जी का मान न्यूनतम कहाँ पर होता है, विषुवत रेखा पर। और छोटी जी का मान शून्य कहाँ पर होता है, तो याद रखिएगा पृथ्वी के केंद्र पर। और एक बात नोट कीजिएगा, यदि पृथ्वी अपनी वर्तमान कोणीय चाल से अगर सत्रह गुनी, याद रखिएगा अगर सत्रह गुनी अधिक चाल से घूमने लगे तो भूमध्य रेखा पर रखी वस्तु का जो भार होगा ये शून्य हो जाएगा। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी ऑप्शन। आगे देखिए सोडा वाटर क्या है, और देखिए जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट को बता रहे हैं आपको ध्यानपूर्वक सुनना है, एग्जाम में प्रश्न बनेगा और साथ में आपका रिवीजन भी होगा। तो सोडा वाटर क्या है, तो तीसरे प्रश्न का जो बच्चे यहाँ पे ऑप्शन डी बता रहे बिल्कुल सही जवाब है। सोडा वाटर क्या है? एक प्रकार का विलयन है और किसी विलयन में विलेय के कणों की त्रिज्या जो होती है वो 10 पर पावर माइनस सात सेंटीमीटर से कम होती है, इसलिए इन कणों को सूक्ष्मदर्शी द्वारा भी नहीं देखा जा सकता है। 25 डिग्री सेल्सियस पर उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होगा? तो देखिए सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि किस विलयन का पीएच मान 7 से अधिक होता है, किसका 7 से कम होता है और किसका 7 के बराबर होता है। तो देखिए अगर किसी विलयन का पीएच मान 7 से कम होता है तो वो विलयन कैसा होता है? अम्लीय, यानी कि एसिडिक होता है। और 7 के बराबर हो तो वो उदासीन होता है, न्यूट्रल, और 7 से अधिक हो तो वो क्षारीय होता है। तो आपको याद रखना है अम्लीय विलयन का पीएच मान 7 से कम, उदासीन विलयन का 7 के बराबर और क्षारीय विलयन का पीएच मान 7 से अधिक होता है। लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि 25 डिग्री सेल्सियस पर उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होगा, तो याद रखिएगा ये 7 ही होगा। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। आवर्त सारणी में निम्न में से किसकी शून्य इलेक्ट्रॉन बंधुता है? चलिए आंसर बताइए, आवर्त सारणी में किसकी शून्य इलेक्ट्रॉन बंधुता है? तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा? आवर्त सारणी में रेडॉन की शून्य इलेक्ट्रॉन बंधुता है। तो डी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। देखिए आपको याद रखना है आवर्त सारणी के जो शून्य वर्ग के तत्व हैं कौन-कौन से हैं, तो helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सभी आवर्त सारणी के शून्य वर्ग के तत्व है, जिसको निष्क्रिय गैस भी कहा जाता है। और वायुमंडल में पूछे कौन सी अक्रिय गैस सर्वाधिक मात्रा में है, तो लिख लीजिए, पूछा जाता है आर्गन। आर्गन जो है वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में है, लगभग जीरो दशमलव नौ तीन प्रतिशत। और पूछे कि वायुमंडल में सबसे अधिक कौन सी गैस है, तो ये नाइट्रोजन है, लगभग अठहत्तर प्रतिशत। ऑक्सीजन कितना है, तो इक्कीस प्रतिशत। कार्बन डाइऑक्साइड जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत। जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट को बता रहे हैं, जिनको नहीं पता है आप लोग कॉपी में नोट कर सकते हैं, जिससे आपका नोट्स तैयार होगा। दक्षिण भारत में चालुक्य वंश की स्थापना किसने किया था?
तो दक्षिण भारत में चालुक्य वंश की स्थापना किया था पुलकेशिन प्रथम ने। तो यहाँ पर जो भी बच्चे डी बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है पुलकेशिन प्रथम ने। शिवाजी का जन्म कहाँ पर हुआ था? चलिए आप सभी साथ के लिए आंसर बताएंगे। और देखिए इस प्रश्न से संबंधित आपको यहाँ से पाँच से छः इंपॉर्टेंट प्रश्नों को बताएंगे, सभी को लिख कर रखना है। तो देखिए शिवाजी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में शिवनेर में। तो देखिए डी ऑप्शन में दिया हुआ है शिवनेर में। अब यहाँ से प्रश्न बनता है कि शिवाजी के माता और पिता का नाम क्या था? तो शिवाजी के पिता का नाम शाहजी भोसले और माता का नाम जीजाबाई। शिवाजी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो दादा कोंडदेव, ध्यान रखना है। और शिवाजी की राजधानी कहाँ पर थी? तो रायगढ़ में। और शिवाजी ने अपनी राजधानी रायगढ़ को कब बनाया था? तो सोलह सौ छप्पन में। ध्यान रखेंगे कब? सोलह सौ छप्पन में। आगे देखिए किस वर्ष में सर्वप्रथम यूरी गागरिन ने अंतरिक्ष यात्रा की थी? चलिए आठ के लिए फटाफट से आंसर बताएंगे। तो यहाँ पर जो भी बच्चे ऑप्शन सी बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है। सर्वप्रथम यूरी गागरिन ने उन्नीस सौ इकसठ में अंतरिक्ष यात्रा की थी, तो सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। आगे देखिए भोजशाला मंदिर कौन सी देवी जी का है? तो ये बहुत ही सिंपल प्रश्न है, भोजशाला मंदिर कौन सी देवी जी का है? तो देवी सरस्वती। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। और दोस्तों इस प्रैक्टिस सेट के साथ साथ आप लोगों को ये नीली वाली थ्योरी लुसेंट बुक को भी जरूर पढ़ना है। ये बुक सभी के पास होता है, तो आप लोगों को एक टारगेट फिक्स कर लेना है। इस बुक से आपको डेली एक से दो चैप्टर पढ़ने हैं और एग्जाम से पहले आपको ये पूरा बुक कंप्लीट करना है, तभी आपकी तैयारी स्ट्रांग होगा। और अगर आप लोग लुसेंट बुक के प्रत्येक टॉपिक को वीडियो के माध्यम से पढ़ना चाहते हैं तो आज से ही लुसेंट बुक से topic wise GK GS series को स्टार्ट किया गया है। और ये क्लास आपको डेली शाम साढ़े सात बजे मेरे दूसरे चैनल पर मिलेगा। उस चैनल का नाम है दिवाकर स्टडी आईक्यू, या फिर उसका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप लोग डेली क्लास अटेंड कीजिए। मंत्रिमंडल की नियुक्ति व पदच्युति भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में है? चलिए फटाफट से आंसर बताएंगे।
तो ये है अनुच्छेद 75 में। यहाँ पर ए ऑप्शन जो भी बच्चे बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। आगे देखिए, कॉलेरा बैसिलस की खोज किसने किया था? बिल्कुल एग्जाम में पूछा जाने वाला प्रश्न है और आप सभी DAILY क्लास को अटेंड कीजिए, क्योंकि बहुत ही जल्द बिहार पुलिस का एग्जाम लिया जाएगा, फिर आपके पास तैयारी करने का मौका नहीं मिलेगा, इसलिए बिल्कुल भी समय की बर्बादी ना करें। तो कॉलेरा बैसिलस की खोज किसने किया था? इसका सही जवाब है रॉबर्ट कोच। तो सी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। लुई पास्चर ने क्या किया था? तो रेबीज के टीके की खोज की थी, जबकि चेचक के टीके की खोज एडवर्ड जेनर ने किया था। आगे देखिए, किस अंग में वर्णक विशेष के आधार पर किसी व्यक्ति की आंखें भूरी, नीली या काली होती है? तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? देखिए, परितारिका में वर्णक विशेष के आधार पर किसी व्यक्ति की आंखें जो होती है वो भूरी, नीली या फिर काली होती है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? परितारिका, जिसको आइरिस भी कहा जाता है। उत्तर पश्चिम में चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य का विस्तार कहाँ तक था? चलिए तेरह के लिए फटाफट से आंसर बताएंगे। तो देखिए, उत्तर पश्चिम में चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य का विस्तार जो था हिंदू कुश पर्वतमाला तक था। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? डी ऑप्शन, याद रखिएगा। और चंद्रगुप्त मौर्य की बात करें तो इन्होंने मौर्य वंश की स्थापना की थी, याद रखिएगा। घनानंद को हराने में चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य की मदद की थी। अब चाणक्य कौन है? तो याद रखिएगा, प्रधानमंत्री बना था चंद्रगुप्त मौर्य का। चाणक्य का अन्य नाम क्या है? विष्णु गुप्त है। निम्नलिखित में से व्यस्ततम महासागरीय व्यापार मार्ग कौन सा है? और देखिए तेरह नंबर से आपको एक प्रश्न और बता देते हैं। ये जो चंद्रगुप्त मौर्य है, पूछा जा सकता है कि किस धर्म का अनुयायी था? तो याद रखिएगा ये जैन धर्म का अनुयायी था। और चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन गुरु भद्रबाहु से जैन धर्म की दीक्षा ली थी। तो याद रखना है किस गुरु से दीक्षा ली थी? तो जैन गुरु भद्रबाहु से। और इसी के दरबार में आया था कौन? तो मेगास्थनीज, जिनकी रचना है इंडिका। तो यहाँ पर इस प्रश्न का आंसर क्या होगा? तो स्वेज नहर। तो देखिए डी ऑप्शन में दिया हुआ है स्वेज नहर। आगे देखिए, और स्वेज नहर जो है कहाँ पर है? ये मिस्र में है, जो कि लाल सागर और भूमध्य सागर के मध्य है।
समुद्र के ज्वार भाटा में कौन सी ऊर्जा भंडारित होती है? बिल्कुल सिलेक्टेड प्रश्न है, आंसर कीजिए फटाफट से। और अगर आपको सेशन थोड़ा भी पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप सभी सेशन को दिल से एक बार ज़रूर लाइक कर दें। तो देखिए समुद्र के ज्वार भाटा में गतिज ऊर्जा भंडारित होती है। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है, गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है? तो हाफ एम वी स्क्वायर, यानी काइनेटिक एनर्जी का। महंगी मुद्रा का अर्थ क्या है? तो दोस्तों महंगी मुद्रा का अर्थ क्या है? तो याद रखिएगा ब्याज की उच्च दर। यहाँ पर बी ऑप्शन सही जवाब है। वैध मुद्रा का क्या अर्थ है? चलिए फटाफट से आंसर बताइए, वैध मुद्रा का क्या अर्थ है? तो यहाँ पर सत्रह का आंसर क्या होगा? वैध मुद्रा का अर्थ है करेंसी नोट। तो देखिए डी ऑप्शन में दिया हुआ है करेंसी नोट। लोकसभा का जो महासचिव है, सचिवालय का प्रमुख है, और बताना है किसके द्वारा ये चुना जाता है या फिर नियुक्त होता है। तो देखिए लोकसभा का महासचिव उसके सचिवालय का प्रमुख अंग है और राष्ट्रपति द्वारा ये नियुक्त किया जाता है। तो यहाँ पर अठारह का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। याद रखेंगे राष्ट्रपति संयुक्त अधिवेशन को बुलाता है, जिसके बारे में अनुच्छेद एक सौ आठ में बताया गया है। और संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा के स्पीकर। निम्नलिखित में से किस विधेयक के लिए राष्ट्रपति को पुनर्विचार के लिए वापस भेजे बिना अपनी स्वीकृति देनी पड़ती है? चलिए आंसर बताइए, निम्नलिखित में से किस विधेयक को, यहाँ पे विधेयक होगा, विधेयक के लिए राष्ट्रपति को उसे पुनर्विचार के लिए वापस भेजे बिना ही अपनी स्वीकृति देनी पड़ती है? तो कौन सा विधेयक है? याद रखिएगा ये है वित्त विधेयक। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है, वित्त विधेयक। किस अधिनियम के द्वारा मुसलमानों को पृथक निर्वाचन का अधिकार मिला था? तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो कौन सा एक्ट है? तो ये एक्ट है, याद रखिएगा, ऑप्शन हो जाएगा ए, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ नौ। और इसी को कहा जाता है मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम उन्नीस सौ नौ को। और भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस को क्या कहा जाता है? तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम। और इसमें क्या क्या हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस वाला अधिनियम में? तो केंद्र में द्विसदनात्मक विधायिका की स्थापना की गई थी इस एक्ट के तहत। और क्या हुआ था? प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली का प्रवर्तन किया गया था भारत परिषद अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्वारा। आगे देखिए, राष्ट्रीय आय में क्या तात्पर्य है?
यहाँ पे सी होगा, ठीक है। राष्ट्रीय आय से क्या तात्पर्य है? तो ध्यान से सुनिए, राष्ट्रीय आय से तात्पर्य यह होता है कि किसी देश में एक वर्ष की अवधि में कितने, एक वर्ष की अवधि में कुल उत्पादन और सेवाओं का जो आर्थिक मूल्य है उसी को कहा जाता है राष्ट्रीय आय। तो यहाँ पर 21 का आंसर होगा किसी देश में एक वर्ष की अवधि में कुल उत्पादन और सेवाओं का आर्थिक मूल्य, याद रखिएगा। अब यहाँ से प्रश्न बनता है कि राष्ट्रीय आय का आकलन किसके द्वारा होता है? तो याद रखिएगा केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, शॉर्ट में सी एस ओ कहा जाता है। तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा राष्ट्रीय आय का आकलन किया जाता है, ध्यान रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा तंतु सबसे कम आग पकड़ता है? चलिए फटाफट से आंसर बताइए। तो कौन सा तंतु सबसे कम आग पकड़ता है? तो आप सभी जानते हैं ये रेयॉन है। तो सी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। रेयॉन जो है ये एक कृत्रिम रेशा है। और प्रथम जो है मानव निर्मित रेशा कौन सा है? तो नायलॉन। एक बार प्रश्न पूछा गया था बिहार पुलिस में कि मानव द्वारा निर्मित प्रथम रेशा कौन सा, तो याद रखिएगा नायलॉन। आगे देखिए, उद्योग में पॉलीथीन का निर्माण किसके बहुलक द्वारा किया जाता है? तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? उद्योग में पॉलीथीन का जो निर्माण होता है एथिलीन के बहुलीकरण द्वारा। किसका? एथिलीन। तो यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। डेंगू ज्वर का कारण क्या है? चलिए आंसर बताइए। डेंगू ज्वर, मलेरिया, कालाजार, ये सभी प्रश्न बनता है एग्जाम में। तो डेंगू ज्वर का कारण क्या है? ये वायरस है। तो डी ऑप्शन में दिया हुआ है वायरस यानी कि विषाणु। मलेरिया पूछा जाता है तो मलेरिया होता है प्लाज्मोडियम नाम का प्रोटोजोआ। मलेरिया जो है प्रोटोजोआ के कारण होता है। कौन सा प्रोटोजोआ? तो प्लाज्मोडियम नाम के प्रोटोजोआ के कारण। एक कालाजार रोग है, कालाजार ये होता है किसके कारण? तो लिस्मैनिया, यहाँ पे लिख देते हैं लिस्मैनिया के कारण होने वाला रोग है कालाजार। थैलेसीमिया एक अनुवांशिक बीमारी है, यह किसको प्रभावित करती है? तो देखिए थैलेसीमिया क्या है? एक अनुवांशिक बीमारी है और यह ब्लड को प्रभावित करती है। तो आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन रुधिर। अब रुधिर की बात करें तो इसका पीएच मान सात दशमलव चार होता है, ध्यान रखेंगे, जो कि क्षारीय प्रकृति का होता है।
अवमूल्यन आयात को क्या बनाता है? बिल्कुल एक नंबर का प्रश्न है, फटाफट से आंसर कीजिए। अवमूल्यन जो है ये आयात को क्या बनाता है? तो याद रखिएगा महंगा बनाता है। डायरेक्ट याद रखिए, अवमूल्यन आयात को क्या करता है? महंगा बनाता है। और अवमूल्यन का अर्थ क्या होता है? ये जो अवमूल्यन लिखा गया है इसका अर्थ होता है अपने मुद्रा के मूल्य को घटाना। हर्षवर्धन अपने धार्मिक सभा कहाँ किया करता था? अब देखिए हर्षवर्धन से संबंधित तीन से चार प्रश्न एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं, तो सभी को बता देते हैं, नोट कर लीजिए। तो सबसे पहले हर्षवर्धन जो है अपने धार्मिक सभा प्रयाग में किया करता था, तो सही जवाब है बी ऑप्शन प्रयाग। अब यहाँ से प्रश्न बनेगा कि हर्षवर्धन की प्रथम राजधानी कहाँ थी? थानेश्वर। नोट कीजिए, हर्षवर्धन की प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? थानेश्वर। बाद में इसने अपनी रा-, दूसरी राजधानी बनाई थी कन्नौज को। तो आपसे पूछा जाएगा किसने अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित किया था? तो याद रखिएगा हर्षवर्धन ने। हर्षवर्धन के दरबारी कवि कौन थे? बाणभट्ट, जिन्होंने लिखा है हर्षचरित। याद रखिएगा हर्षचरित की रचना किसने की है? तो बाणभट्ट ने। और यहाँ से प्रश्न बनेगा नाग नागानंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका ये किसकी रचना है? तो ये हर्षवर्धन की तीन प्रमुख रचनाएं हैं। कौन-कौन? नागानंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका। संसदीय व्यवहार में शून्यकाल दखल भारत में कब शुरू हुआ था? तो ये शुरू हुआ था उन्नीस सौ बासठ में। बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। देखिए शून्यकाल क्या है? तो संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को शून्यकाल कहा जाता है। और शून्यकाल की जो अवधि है बारह बजे से प्रारंभ होता है और एक बजे दिन तक चलता है। ध्यान रखेंगे इसे। नोबेल पुरस्कार किस विषय में नहीं दिया जाता है? चलिए उनतीस के लिए आंसर बताइए। और रात साढ़े आठ बजे की क्लास में स्पेशल जनरल साइंस के प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट चलता है, तो उस क्लास को जरूर अटेंड करें, क्योंकि आपके एग्जाम में पैंतीस से चालीस प्रश्न डायरेक्ट साइंस से ही पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर उनतीस का आंसर क्या हो जाएगा? नोबेल पुरस्कार किस विषय में नहीं दिया जाता है? तो गणित। यहाँ पर बी ऑप्शन जो ही बच्चे बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है गणित। नोबेल पुरस्कार विश्व का सर्वोच्च सम्मान है और इसकी शुरुआत कब होती है? उन्नीस सौ एक में। निम्नलिखित में से किन पवनों को प्रति व्यापारिक पवन कहा जाता है?
तो किस पवन को प्रति व्यापारिक पवन कहा जाता है? पश्चिमी पवन को। डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम प्रक्षेपास्त्र है जिसका विकास भारत में ही किया गया है? तो कौन सा प्रथम प्रक्षेपास्त्र है जिसका विकास भारत में हुआ है? तो ये है पृथ्वी। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है, पृथ्वी। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा कर है जिसमें कीमत में वृद्धि नहीं होती है? चलिए आंसर बताइए, कौन सा कर है जिसमें कीमत में वृद्धि नहीं होती है? तो ये है आयकर। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। और देखिए आयकर, संपत्ति कर, उपहार कर, ये जो है प्रत्यक्ष कर है, पूछा जाता है, नोट कर लीजिए। डायरेक्ट टैक्स कौन कौन? आयकर, संपत्ति कर, उपहार कर, क्या है? प्रत्यक्ष कर है। और बिक्री कर, तट कर, उत्पाद कर, सीमा शुल्क, जीएसटी, ये सभी क्या है? अप्रत्यक्ष कर है। आप लोग कमेंट करके बताइए भारत में जीएसटी कब लागू हुआ था। निम्नलिखित में से राष्ट्रीय आय को जनसंख्या के आकार से विभाजित करने पर क्या प्राप्त होगा? देखिए आप लोगों ने टेंथ क्लास में ही पढ़ा होगा, राष्ट्रीय आय बटे देश की जनसंख्या क्या होता है? प्रति व्यक्ति आय। तो यहाँ पे यही बोला गया है राष्ट्रीय आय को भाग देना है जनसंख्या के आकार यानी कि देश की जनसंख्या से, तो क्या होगा? प्रति व्यक्ति आय प्राप्त होगा। तो यहाँ पर ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुषिर वाद्य है? देखिए सुषिर वाद्य का मतलब होता है विंड इंस्ट्रूमेंट। तो कौन सा विंड इंस्ट्रूमेंट है? तो चलिए बता देते हैं, ये है नाद स्वरम बांसुरी। संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस निम्नलिखित तिथि को मनाया जाता है। देखिए क्वेश्चन नंबर एक में ही हमने आपको बताया था संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को। तो संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस कब मनाया जाएगा? 24 अक्टूबर को। यहाँ पर ए ऑप्शन सही जवाब है। जी फिफ्टीन निम्नलिखित देशों का समूह है। तो दोस्तों जी फिफ्टीन जो है ये विकासशील देशों का एक समूह है। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। कुचिपुड़ी नृत्य का उद्भव निम्नलिखित में किस राज्य में हुआ? तो कुचिपुड़ी कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? इसका सही जवाब है आंध्र प्रदेश। केरल का क्या है? तो याद रखिएगा केरल का है कथकली, कथकली और मोहिनीअट्टम केरल का है। कर्नाटक का यक्षगान है। ओडिशा का क्या है? तो ओडिसी। और भरतनाट्यम पूछे तमिलनाडु का। उत्तर भारत का क्या है? तो याद रखिएगा कथक।
पी हरिकृष्ण निम्नलिखित से संबंधित है। इन चारों ऑप्शन में से बताना है पी हरिकृष्ण किससे संबंधित है। तो सही जवाब है शतरंज से संबंधित है। यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। बार निम्नलिखित में से किसकी इकाई है? चलिए उनचालीस के लिए आंसर बताइए, बहुत ही सिंपल प्रश्न है। तो यहाँ पर उनचालीस का आंसर क्या होगा? तो जो भी बच्चे यहाँ पे ऑप्शन सी बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है, ये दाब की इकाई है बार। और दाब का एसआई मात्रक पूछे तो ये होता है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, और इसी को पास्कल भी कहा जाता है। आगे देखिए, कोणार्क का सूर्य मंदिर नरसिंह देव प्रथम ने बनवाया था, तो बताना है वह किस राजवंश से संबंधित थे। देखिए कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है ब्लैक पैगोडा के नाम से जाना जाता है, जो कि उड़ीसा राज्य में है, और बनवाया था किसने? नरसिंह देव प्रथम ने। और ये किस राजवंश से संबंधित थे? तो यहाँ पर सही जवाब क्या है? ऑप्शन बी, शाही गंग राजवंश से संबंधित थे। उष्मा किस प्रक्रिया से सर्वाधिक तीव्र गति से स्थानांतरित होती है? तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? उष्मा जो है विकिरण प्रक्रिया से सबसे तीव्र वेग से स्थानांतरित होती है। तो सही जवाब है विकिरण। देखिए उष्मा के संचरण की तीन प्रमुख विधियां हैं, कौन कौन सा है? चालन है, संवहन है और विकिरण है, जिसमें से विकिरण प्रक्रिया से सर्वाधिक तीव्र गति से उष्मा स्थानांतरित होती है। अनुनाद पर प्रणोदित दोलनों का आयाम होता है। चलिए बयालीस के लिए आंसर बताइए। तो यहाँ पर इस प्रश्न का सही जवाब है बी ऑप्शन, अधिकतम होता है। आगे देखिए, निम्न में कौन सा पदार्थ प्रतिचुंबकीय पदार्थ है? तो देखिए प्रतिचुंबकीय पदार्थ जो है चुंबकीय क्षेत्र के विपरीत दिशा में मंद चुंबकित होती है। और कौन कौन से है प्रतिचुंबकीय पदार्थ? तो कॉपर, आ, कॉपर हो गया, जिंक, बिस्मिथ, ये सभी क्या है? प्रतिचुंबकीय पदार्थ है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है कॉपर। आगे देखिए, निम्न भौतिक राशियों में से कौन सी मूलभूत राशि नहीं है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा कार्य। कार्य जो है ये मूलभूत राशि नहीं है। आगे देखिए, निम्न में से कौन सी मात्रक विहीन राशि है? ये कौन सी राशि है जिसकी मात्रा नहीं होती है, यानी मात्रक नहीं होती है? तो ये है विस्थापन प्रवणता, इसकी कोई भी मात्रक नहीं होती है, ध्यान रखेंगे। आगे देखिए, प्रोड्यूसर गैस किसका मिश्रण है?
चलिए आंसर बताइए, ये प्रश्न पूछा हुआ है एग्जाम में। तो प्रोड्यूसर गैस जो है ये कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन का मिश्रण है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन आपका सही जवाब है, ध्यान रखेंगे। आगे देखिए, कौन सी गुप्त गैस के नाम से जानी जाती है? तो कौन सी गुप्त गैस के नाम से जानी जाती है? यह है क्रिप्टॉन। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। आगे देखिए, सफ़ेद फास्फोरस अणु है। चलिए आंसर बताएंगे कौन सा आंसर होगा। सफ़ेद फास्फोरस कौन सा है? तो ये है पी फोर। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, पी फोर। और लाल फास्फोरस जो होता है उसका उपयोग दिया सलाई में किया जाता है। संक्रमण तत्वों के चुंबकीय गुण किस पर आधारित है? तो देखिए, संक्रमण तत्वों के चुंबकीय गुण जो है उनके परमाणुओं में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों पर आधारित है। तो सही जवाब है बी ऑप्शन। आगे देखिए, एसिटिलीकरण के लिए व्यापक स्तर पर प्रयुक्त यौगिक कौन सा है? तो एसिटिलीकरण के लिए व्यापक स्तर पर प्रयुक्त यौगिक है एसिटिल क्लोराइड, जो कि ए ऑप्शन में दिया हुआ है एसिटिल क्लोराइड, ध्यान रखेंगे। अब यहाँ से आपको बताते हैं एसिटिक अम्ल का सूत्र पूछा जाता है जो कि सिरका में पाया जाता है। तो एसिटिक अम्ल का सूत्र होता है C H three C double O H. ये क्या है? एसिटिक अम्ल का सूत्र है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। तब तक के लिए जय हिंद।